आप तुम बैक टू मैं चैनल और आज जो आप थम्नेल से जान गई होगे मैं किस टॉपिक बात करने चालो जो मुझे कमेंट्स मिलते हैं मेरे यूटूब और इंस्टाग्राम सागर इंस्टाग्राइब फॉलो नहीं कि प्लीज फॉलो करें वहां पर मैं अपडेट रहता यह सारी चीज़े इस वीडियो में जाने वाले हैं और अगर आई यह वीडियो आपका अच्छे लिए प्लीज लाइक करें अपना लाइफ बनाने वाले हैं जो एक काउंटेंट बनना चाहते हैं तो लेटा इस वीडियो तो जैसा कि मैंने बोला टैली सीखने से क्या जॉप मिल सकती बहुत सारे से वीडियो आप लोग देखे होंगे लेकिन जो मैं बताने वाला हूँ यह प्रैक्टिकली जो मैंने किया है जो मैंने जाना है जो मैंने लोगों से सीखा है जो मेरे सीनियर उनसे जाना है, बहुत सारे से वीडियो भी देखे, लोग बताते हैं, टैली सीखने साब को जोब मिल जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, तो मैं हमेशा ये ही कहता हूँ, और मेरा मानना जो है आप लोगों से, जो मेरे सब्सक्राइबर से, आप लोग मुझे सपोर् और आप टैली पर सारी चीज़े तो कर लेंगे, लेकिन जब आपको कोई और सौफटर मिल जाए, या फिर एक कंसेप्ट मैं आपको समझाने चाहता हूँ, इंटर्वियू से रिलेटिट, कि बहुत लोग ऐसे हैं, जो टैली सूछते हैं, टैली सीख लेने से, क्या मैं एकांटिंग के पंसेप्ट को समझना, बहुत डिफरेंस है, अब जैसे कि आपको कोई जॉब करना है, आप किसी के रिफरेंस अप लग गए, आपकी इंटर्वियू तो नहीं होगी, ओफिसली कि आप रिफरेंस से लगे हैं, किसी के जानने वाले के लगे हैं, आपको जॉ ये इंटरी करके बताओ, टेली के अंदर नहीं, वहाँ concept चलता है, devit and credit का, आपको sale में क्या करना है, debit करना है, कि credit करना है, purchase के इंटरी कैसे होगी, debit होगा, या फिर कोई expense से पूछ लिया जाए, आपको इसको डे इविट करना है, इसको credit करना है, golden rules आपको पूछ लिया ज यह सारी चीजों को जब आप foundation तयार करेंगे तो आपको टैली क्या किसी भी software पर आपको बैठा दिया जाए आप बिंदास उसको करके हटा देंगे तो यही चीज में समझाना चाहता हूं सिफ टैली सीख लेने से बहुत लोग ऐसे भी है जो कोई भी purchase की entry दे दिया जाए और टैली पर फटाफट करके हटा देंगे या शिल की entry purchase की लेकिन अगर आप एक जेवी के माध्यम से बोल दूं कि आप purchase करके दिखाओ इसको entry तो आदि में अटक जाएगा यह मैं आप खुद अगर आप सोच रहे होंगे तो आप भी कभी अजमान अपने आपको कि आपको जे debit. credit क्यूं होता है यह सारी चीज़े आप अगर समझ जाएंगे सारे concept को आप समझ जाएंगे तो आप finalize करना आपके लिए हलुआ हो जाएगा एकदम easy हो जाएगा आपको कोई भी problem नहीं आएगे और tally रही tally की बात तो tally सीखने से आप accountant नहीं बन सकते हैं यह मेरा P&L को finalize करे, trial balance को आप सीखें क्यूं debit side हो रहा है, liabilities क्यूं debit होगा, क्यूं asset credit होगा, क्यूं asset debit होगा, क्यूं asset credit होगा, यह सारी चीज़ों का आप जब जानेंगे तब आप समझ जाएंगे कि tally is not important, कि आप सिख tally सीख ले, बहुलों के पास certificate भी होता है जो हमारी यहां क प्राम करने आते हैं, उनके पास बाकाइदे tally का certificate होता है, लेकिन जब concept को समझा जाता है, तो सामने, समझ में आ जाता है कि concept अभी clear नहीं है, इसी concept को clear करने के लिए आपको foundation को अच्छा करना है, debit credit को समझना है, golden's rule को समझना है, कब apply हम क्या करेंगे, इसके क्या consequences ये सारी चीज़ों को जानना ज़रूरी होता है, अगर आप accountant बनना चाहते हैं, और tally सीख लिने से आप सूच रहे हैं, बहुत सारी चीज़ों को हासिल कर लिया जाए, तो नहीं हो सकता कि कुछ भी हासिल कर लिया जाए, अगर एक जगहां आप कर रहे हैं सारी चीज़े, अगर दूसरी जगहां जा रहे हैं, अगर interview के करना चाहा रहे हैं, तो आपको tally पे बैठा के sales purchase के entry नहीं कराएंगे, आपको concept को clear करेंगे, आपको concept के जानना चाहेंगे, कि आपको कुछ ऐसी सवाल दे देंगे, जो आपको वहाँ पर orally आपको बताना है, जब आपके concepts clear करेंगे, officially तभी आप बता सकते हैं, otherwise तो आप तो कहेंगे, भाई मेरे पास में को computer दो, और एक purchase के entry, sell के entry मैं करके बताता हूँ, ऐसा नहीं होता interview में, आपको computer नहीं दिया जाता है, आपको orally बताता है, लेकिन बहुत लोग अटाएंगे, उसी चीज को मैं समझाना चाहत कि टैली सीखना, टैली सीखने के बाद क्या मुझे job मिल सकती है, और भी जानना बहुत ही जोरी, जैसा कि मैंने बोला कि हमारे यहां office पर आते हैं, बहुत लोग ऐसा refresher, जो टैली को सीख ली रहते हैं, फिर भी concept clear नहीं होता, उनको और अच्छा बनने के लिए, वो सीखते हैं, इंटर्शीप करते हैं, अच्छी तरीके से वो अपने कामों को लेते हैं, seriously और काम करते हैं, अगर आप भी अपने कामों को seriously लेंगे, और टैली के माद्धे हमसा आप job को find करेंगे, तो मुझे नहीं लगता आपको मिल जाएगा कोई भी job, मुछ लोगों को मिल जाती ह करेंगे, आप सीखेंगे, और भी चीज़े आप debit and credit के माध्यम से समझेंगे, कि actually में होता कैसे, कैसे काम करता है, real कि क्या consequences है, परसनल में क्या है, ये सारी चीज़े समझेंगे, तो I'm sure कि जो accounting में जो आपकी grief होगी, वो बहुत अच्छी होगी, I'm sure ये वीडियो आपको अ